नमस्कार friends, welcome to today's session of C S abroad admission. आज हम डिस्कस करेंगे Bangaldesh कंट्री के ऊपर। Bangaldesh एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन है जिसके ऊपर हमें डिस्कस करना चाहिए because India की नेबरिंग कंट्री है और यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हर साल MBBS के लिए जाते हैं। यहाँ का जो रेप्यूटेशन है कॉलेजेस का काफ़ी अच्छा है। कॉलेजेस का इंफ्रास्ट्रक्चर देखें तो ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त नहीं है, बट इनकी ओ पी डी जो है इन कंपैरिजन टू जो दूसरी कंट्रीज़ हैं उनके कंपैरिजन में बेटर है, इंडिया के जैसा ही है हॉस्पिटल में ओ पी डी। तो क्लिनिकल एक्सपोजर बच्चों को अच्छा मिल सकता है यहाँ पे। बजट यहाँ पे भी पच्चीस तीस लाख पैंतीस लाख के आसपास का रहता है। पच्चीस से पैंतीस के अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉलेजेस मिल जाते हैं। बशर्ते यहाँ पे एक कंडीशन है और वो है कि आपका ट्वेल्थ जो है वो सिर्फ एक साल बैक का होना चाहिए। अगर आप दो साल या तीन साल बैक में ट्वेल्थ आपने किया है तो यहाँ एक्सेप्टेबल नहीं होता है। आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको अगर एडमिशन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके या फ़ोन करके आप जानकारी ले सकते हैं। हम लोग पूरी पूरा प्रोसेस आपको गाइड करेंगे यहाँ से लेकर के, और जब तक आप MBBS करके वहाँ से वापस नहीं आ जाते, बांग्लादेशी नहीं किसी भी कंट्री के लिए आपको जानकारी चाहिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। हम आपको प्रॉपर डिटेल देंगे, कैसे वीज़ा लगेगा, कैसे क्या होगा, सब कुछ सारा प्रोसेस हम आपको एक्सप्लेन करते हैं और आपको जो बेस्ट ऑप्शन है किसी भी कंट्री में वो आपको सजेस्ट करते हैं। तो दोस्तों Bangaldesh में सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे अगर लैंग्वेज का आपको बहुत ज़्यादा इशू नहीं आएगा। बंगाली आप दो तीन चार महीने में सीख जाते हैं, हिंदी वहाँ पे लोग समझते हैं, अंग्रेजी में बहुत अच्छे से आप कॉलेज में बात कर सकते हैं। स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छा है, ओ पी डी हॉस्पिटल्स में काफ़ी बढ़िया है, कॉलेज जो हैं वो ठीक ठाक हैं, बढ़िया कॉलेजेस हैं, जाना आना बहुत ईजी है। आपके गार्जियंस कभी भी जा सकते हैं, आप कभी भी होली दिवाली ईद कभी भी आ सकते हैं, घर कभी भी जा सकते हैं। सो, अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे कौन कौन से कॉलेजेस हैं तो यहाँ पे देखिए Green Life Medical College, Sylhet Women Medical College, Tarunisha Memorial Medical College, Anwar Khan Modern Medical College, International Medical College and Hospital, Islami Bank Medical College, Jalalabad, T M S S, Dhaka National Medical College, Enam Medical College, Kumudini Women's Medical College, North Bengal Medical College, North East Medical College, Popular Medical College, ऐसे और भी बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं। बट ये कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हर साल जाते हैं। और ढाका और ढाका के आसपास बहुत सारे कॉलेजेस हैं, ढाका में और सिलहट में यहाँ पे ज़्यादा अमाउंट में कॉलेजेस हैं। बात करूँ बजट की तो यहाँ पे तीस लाख, बत्तीस लाख, तैंतीस लाख, पैंतीस लाख, अट्ठाईस लाख, उनतीस लाख, इस तरह के बजट में कई सारे कॉलेजेस हैं। डिटेल में बजट के बारे में जानने के लिए आप कॉल करके पता कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। मैं बात करूं कि ढाका से कितनी दूरी पे कॉलेजेस हैं तो मैक्सिमम जो कॉलेजेस हैं वो ढाका में हैं, जैसे अनवर खान ढाका में है, इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज ढाका में है, तारुनिसा मेडिकल कॉलेज ढाका से डेढ़ सौ किलोमीटर है, सिलहट वुमेन मेडिकल कॉलेज ढाई सौ किलोमीटर है, जलालाबाद जो है वो ढाई सौ किलोमीटर पे है। इस्लामी बैंक मेडिकल कॉलेज ढाका में ही है। इनाम मेडिकल कॉलेज ढाका में है। तो ये सारे कॉलेजेस जो हैं, ज्ञानोत्साह समाज मेडिकल कॉलेज चौबीस किलोमीटर्स हैं ढाका से, नॉर्थ बंगाल चार सौ बीस किलोमीटर पे है ढाका से, नॉर्थ ईस्ट मेडिकल कॉलेज ढाई सौ किलोमीटर पे है, सिलहट में है ढाका से। तो ढाका और सिलहट ये दो मेजर डेस्टिनेशन हैं Bangaldesh में जहाँ पे कि मेडिकल कॉलेजेस हैं। सो आप यहाँ के बारे में ज़रूर प्लान कर सकते हैं। तीस लाख, बत्तीस लाख, पैंतीस लाख इस बजट में आपका पूरा कोर्स यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। बशर्ते एक साल बैक आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट से अबव आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए, तो आपको यहाँ पे अच्छे कॉलेजेस मिल जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और भी इस तरह के वीडियोस लाते रहेंगे। खान पान, रहन सहन, टेम्परेचर सब कुछ Bangaldesh में इंडिया जैसा ही है। आपको वेजिटेरियन फूड भी मिलेगा, नॉन वेजिटेरियन भी मिलेगा। टेस्ट, मसाले सब कुछ वो हमारी तरह यूज़ करते हैं, हमारी तरह लोग हैं। <clears throat> पहले इंडिया में ही था ढाका जो है वो, Bangaldesh जो है वो इंडिया का ही पार्ट था। अभी नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद जो है वो अलग हुए हैं। ये तो कहने का मतलब ये है कि आपको ज़्यादा फील नहीं होगा कि आप किसी बहुत दूर की कंट्री में गए हैं, तो आप इसके बारे में सोच सकते हैं। तो दोस्तों और किसी कंट्री के बारे में जानकारी चाहिए, दिए गए नंबर पर संपर्क करके बातचीत कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, और भी इस तरह के वीडियोस लाते रहेंगे। नमस्कार।